नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9spiritual। मैं हूं आपके साथ प्रीति। शुक्र का धनु राशि से निकलकर मकर राशि में 29 दिसंबर 2022 को प्रवेश करने जा रहे हैं। ज्योतिष शास्त्र में ग्रहों के राशि परिवर्तन को बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है। इसके परिणाम स्वरूप जो व्यक्ति अपने पैसे, आध्यात्मिक उन्नति और अच्छी मात्रा में धन अर्जित करने के आदि संबंध में उम्मीद कर रहे हैं, उनको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। ज्योतिष में शुक्र को महत्वपूर्ण ग्रह माना जाता है। शुक्र ग्रह के शुभ होने पे मां लक्ष्मी की भी विशेष कृपा होती है। वहीं शुक्रदेव की अशुभ सामना करना पड़ता है। आइए जानते हैं कि शुक्र की राशि परिवर्तन से किन राशि वालों का सोया हुआ भाग्य जागेगा। मेष राशि। साल के अंत में शुक्र का ये राशि परिवर्तन मेष राशि वालों के लिए फलदायी साबित होगा। शुक्र का ये गोचर आपको करियर के क्षेत्र में सफलता दिलवा सकता है। ये एक तरफ आपको अपने सीनियर्स का मार्गदर्शन मिलेगा, वहीं ऑफिस के सहकर्मियों की तारीफ भी आपको मिलेगी। जीवन साथी के साथ चल रहा मतभेद भी समाप्त होगा। अपने काम में किसी तरह की लापरवाही न करें और अहंकार से बचे। इस गोचर के दौरान सभी के साथ विनम्रता से पेश आए। मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए साल अंतिम गोचर अच्छा रहने वाला है। इस दौरान अगर आप किसी प्रॉपर्टी से संबंधित मामले में निवेश करते हैं तो फायदा होने की पूर्ण संभावना है। साथ ही साथ आपकी आय में भी वृद्धि होने के भी स्पष्ट संकट दिखाई दे रहे हैं। जीवन में सुख सुविधाओं की वृद्धि होगी और जीवन साथी से भी अच्छा सहयोग मिलेगा। अगर अभी तक पार्टनर की तलाश कर रहे हैं तो इस दौरान आपकी इच्छा पूरी हो सकती है। अगर आपको आवश्यक लगे तो इस अवधि में आप ट्रेनिंग या किसी सेमिनार में भी भाग ले सकते हैं। गोचर के दौरान अपनी सेहत का खास ख्याल रखें। कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए गोचर अच्छा रहने वाला। इस गोचर से कन्या राशि वालों को संतान के मामले में अच्छी खबर मिलने की संभावना बन रही है। अगर कन्या राशि वाले उच्च शिक्षा प्राप्त करना के विदेश जाना चाहते हैं तो सफलता हासिल हो सकती है। करियर में नए मार्ग खुलेंगे। लाइफ पार्टनर के साथ चल रहे तनाव भी समाप्त हो जाएंगे। मकर राशि। वे जातक जिनका जीवन साथी के साथ काफी समय से मतभेद चल रहे हैं, उनके लिए समय काफी उत्तम है। विवाहित लोगों के जीवन में नए खुशियां आएंगी। वे एक दूसरे के लिए हर समय मौजूद रहेंगे, लेकिन आपको अपनी मेहनत की कमाई को व्यर्थ नहीं गंवाना है। इस गोचर के प्रभाव से आपको अच्छे फल मिलने वाले हैं। इस गोचर के प्रभाव से आपके मान सम्मान में भी काफी वृद्धि होगी।